हेलो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं स्टोरी with the photographer, जो लिखी गई है बाय Stephen leacock. इस स्टोरी में राइटर ने बेसिकली अपनी लाइफ का एक इंसिडेंट शेयर किया है, जब वो अपनी फ़ोटो खिंचवाने के लिए एक स्टूडियो में गए थे। सो, हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है कुछ इस तरह। हमारे राइटर एक फ़ोटो स्टूडियो में एक फ़ोटो खिंचवाने के लिए गए। वहाँ पर उन्हें एक ओल्ड फोटोग्राफर मिला। वो फोटोग्राफर बहुत ही अलग किस्म का इंसान था। उसका अपने काम में और अपने क्लाइंट में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। उस फोटोग्राफर ने राइटर से कम से कम एक घंटा वेट करवाया और उस एक घंटे के वक्त में राइटर वहाँ पर बैठा हुआ सारे न्यूज़पेपर और मैगजीन्स पर नज़र मार रहा था, जो वहीं पर पड़े हुए थे। एक घंटा वेट करने के बाद उस फोटोग्राफर ने राइटर को अंदर स्टूडियो में आने को कहा, जहाँ पर वो राइटर की फ़ोटो खींचने वाला था। और जब राइटर अंदर स्टूडियो में गया तो राइटर का चेहरा देखकर फोटोग्राफर कहने लगा कि तुम्हारा चेहरा फ़ोटो खींचने के लिए ठीक नहीं। वो राइटर के पोस्चर को बार बार चेंज करने लगा। कभी वो फोटोग्राफर राइटर की गर्दन को लेफ़्ट घुमाता तो कभी राइट, और बार बार यही बोलता कि तुम्हारा फेस फ़ोटो खींचने के लिए ठीक नहीं है। और उसकी ऐसी बातें सुनकर राइटर को भी थोड़ा थोड़ा गुस्सा आने लगा। गुस्से में आकर राइटर ने फोटोग्राफर से कहा कि अगर तुम्हें मेरी फ़ोटो नहीं खींचनी तो तुम मुझे बता दो, मैं यहाँ से चला जाता हूँ। और राइटर की गुस्से में ये बात सुनकर फोटोग्राफर चुपचाप उसकी एक फ़ोटो खींच देता है। इस तरह फाइनली राइटर की एक फ़ोटो खिंच जाती है। फ़ोटो खींचने के बाद फोटोग्राफर राइटर से कहता है कि तुम कुछ दिन बाद अपनी फ़ोटोज़ का प्रिंट लेने के लिए मेरे पास आ जाना। लेकिन राइटर सैटरडे को ही अपनी फ़ोटोज़ लेने के लिए स्टूडियो में चला जाता है। और जब उस दिन फोटोग्राफर राइटर को उसकी फ़ोटोज़ दिखाता है तो राइटर अपनी वो फ़ोटोज़ देखकर एकदम चौंक जाता है, क्योंकि उन फ़ोटोज़ में वो खुद की शक्ल को ही पहचान नहीं पाता। उसकी वो फ़ोटो एकदम अनरिकग्नाइजेबल होती है। अनरिकग्नाइजेबल का मतलब जिसमें वो खुद को ही नहीं पहचान पाता, क्योंकि फोटोग्राफर ने फ़ोटो में काफ़ी सारे चेंजेस कर रखे थे, जिसकी वजह से राइटर को उस फ़ोटो में अपनी शक्ल अपनी नहीं लग रही थी।
राइटर Photographer से पूछता है कि क्या ये मेरी ही फ़ोटो है, क्योंकि Photographer ने राइटर की फ़ोटोज़ बिल्कुल एडिट कर दी थी। Photographer ने राइटर की आंखें एडिट कर दी, उसकी फ़ोटो में से उसके आईब्रोज गायब कर दिए। और जब राइटर ने Photographer से पूछा कि इस फ़ोटो में मेरे आईब्रोज कहाँ हैं, तो वो कहने लगा, मुझे आपके आईब्रोज इस फ़ोटो में पसंद नहीं आ रहे थे, इसीलिए मैंने वो हटा दिए। लेकिन यहाँ पर राइटर एक और बात नोटिस करता है कि Photographer ने लगभग उसकी सारी फ़ोटो एडिट कर दी, लेकिन उसके कानों को बिल्कुल भी एडिट नहीं किया। और ये देखकर राइटर उस वक्त थोड़ा गुस्से में आ जाता है। Photographer राइटर को कहने लगता है कि अगर आप चाहो तो मैं आपके कानों को भी अभी एडिट कर देता हूँ। और इस वक्त राइटर के मन में ये ख्याल आने लगता है कि ये मेरा चेहरा है, मैंने इसके साथ जन्म लिया है, ये अच्छा है या बुरा है मैं नहीं जानता, मेरा फेस किसी को जैसा मर्जी लगे, लेकिन ये जैसा भी है मेरे लिए एकदम ठीक है। राइटर पहले से ही अपनी फ़ोटो देखकर बहुत गुस्से में होता है और इस फ़ोटो को देखने के बाद वो Photographer से बोलता है कि मैं यहाँ एक सिंपल सी फ़ोटो खिंचवाने आया था, ना कि ऐसी फ़ोटो जिसमें मैं खुद को ही ना पहचान सकूँ। राइटर ने Photographer को अपने फ़ोटो खिंचवाने का रीज़न बताया। राइटर ने कहा, मैं अपनी फ़ोटो खिंचवाने इसलिए आया था ताकि मैं वो खिंची हुई फ़ोटो अपने फ्रेंड्स को दे सकूं और मेरे मरने के बाद मेरे फ्रेंड्स उस फ़ोटो को देखकर मुझे याद रख सकें। और एंड में राइटर Photographer से कहता है, keep this photo to yourself. इसका मतलब कि तुम अपनी ये फ़ोटो अपने पास ही रखो। और ये बोलकर वो वहाँ से रोता हुआ निकल जाता है। तो ये थी हमारी पूरी story with the photographer. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.